अस्सलाम अलेकूम वेलकम टू मैं चैनल कुकिंग वित राभी आज हम बनाएंगे चिकन चाइनीज प्लाव चलिया यह स्टार्ट करते हैं बॉनलेस चिकन ली है मैंने एक पाव हाफ केजी बासमती राइस लिया है वन कप शिमला मिर्च ली है वन कप गरीन अनियन ली है वन क अज्धी नव कर लिया हैं तो नियुक कर लियुक है क्यूबस में कर लिया था कि अंध्य micso मारा था की WOR जلة लिया है और प्लेकूम अटिर हाफ कप दही लिया है नमक लिया है चाइनिस नमक लिया है ब्लैक पैपर लिया है जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है हरी मिर्च पेस्ट लिया है कड़ी पत्ता लिया है प्याज लिये है कट कर ली थी दो अंडे लिये थे बॉयल कर लिये हैं अब एक पैन लेंगे इसमें ओयल डालेंगे वन थर्ड कप, गरम होने देंगे, अब इसमें कड़ी पता एड़ करना है, फ्राइ करेंगे, अब इसमें बॉइल आलू एड़ कर देंगे, क्यूब्स में कट हुए वे, अब इसमें मटार एड़ कर देंगे, गाजार एड़ करनी है, शिमला मिर्च एड़ करनी है, मीडियम फ्लेम पे फ्राइ करेंगे, शेलो फ्राइ करना है, अब इसमें हर ग्रीन अनियन डाल देंगे, सोय सोस एड़ करना है, टू टेबिल स्पून, वाइड विनिगर एड़ करना है, सिरका वन टेबिल स्पून, अब इसमें काली मिर्च एड़ करेंगे, वन टी स्पून, सॉल्ट एड़ करना है, चाइने सॉल्ट एड़ करना है, वन टी स्पून, अब इसे साइड पर रख देंगे, एक पैन लेंगे, इसमें हाफ कप ऑईल डालेंगे, अब इसे गरम होने देंगे, ऑईल जब गरम हो जाए, तो इसमें साबुत गरम मसाले अट करने है, फ्राइ करेंगे अच्छी तरह, अब इसमें कडी पता अट करना है, अब इसमें प्यास करनी है, चौप की हुई, फ्राइ कर लेंगे, अब इसमें जिकन आट करनी है क्यूब्स में जो ठी, फ्राइ कर लेंगे अच्छी तरह, लसन अद्रक का पेस्ट एड़ करना है वन टेबिल स्पून कलर चेंज होने तक इसे फ्राइ करते रहेंगे अब इसमें हारी मिर्च पेस्ट एड़ करना है टू टेबिल स्पून जादा एड़ नहीं करेंगे क्योंके ब्लैक पेपर भी वेजिटेबल में एड़ था अब इसमें नमक एड़ करेंगे टू टेबिल स्पून नमक एड़ होगा अब इसमें दही एड़ कर देंगे हाफ प्याली नमक इसलिए एड़ किया है क्योंके इसी में हम अपने चावल डाल के बनाएंगे वाइड विनिकर एड़ करना है वन टेबिल स्पून तेल अलग होने तक इसे मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे अब इसमें पानी एड़ करना है दो ग्लास पानी एड़ करना है पहले से गरम कर लिया था पानी अब इसे अच्छे से पकने देना है पानी में जब वाइल आ जाएगा तो फिर हम इसमें चावल एट करेंगे जो पहले से हमने सोक कर लिये थे पानी से गरम हो जाएगा तो चामल एड़ करने हैं इसमें अब इसमें चामल एड़ कर देंगे अब इसे पकने के लिए रख देंगे चामल हमारे रेड़ी हैं अब हम इसमें वेजिटेबल एड़ कर देंगे जो हमने फ्राइय की थी अलग से अब इसे मिक्स कर लेंगे आप जरूर ट्राइ कीजिएगा आई होब आपको मेरी रसीपी पसंद आएगी अगर आपको मेरी रसीपी पसंद आएगी तो आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए थैंक्स पॉर वाचिंग दौाओं में याद रखिएगा अल्ला हाफिज